हेलो दोस्तों, मैं हूँ अपना और भाई बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। तो भाई देखो, आज हम नए इवेंट पे बात करेंगे। आज पूरे पाँच दिन हो चुके हैं इवेंट को आए हुए Kungfu Panda के इवेंट को। तो मैं बात करूँगा कि भाई ट्रिक बताता हूँ आपको कि किस तरीके से आपको जल्द से जल्द ये सारी चीज़ें मतलब पूरा का पूरा शॉप आप खरीद पाओगे। उसके ऊपर मैं बात करूँगा कि कैसे आप कर सकते हो। देखो, बड़े प्लेयर्स का क्या है, जिनके पास पी टू पी है, उन पर स्पीड अप्स वगैरह हर चीज़ बहुत ईजिली होगी। बट छोटे प्लेयर्स की बात करूँगा यहाँ पर, जो मतलब अप्रॉक्सीमेटली 300 या 200 मिलियन तक के हैं, कि वो कैसे जल्द से जल्द कंप्लीट करें। पचपन दिन बहुत होते हैं, ईजिली स्किन मिलेगा, बट फिर भी आपको मैं बता देता हूँ कि किस तरीके से आप पूरा शॉप जल्द से जल्द खरीद पाएंगे। तो अब बात करते हैं कैसे मिलेगा आपको ये जो चीज एड हैगा, मतलब ग्रीन कलर के जो सिंबल्स हैं, चीज एड जिसे बोलते हैं, तो ये आपको कैसे मिलेंगे जल्द से जल्द। देखो, सबसे पहली चीज आपको समझना होगा, इजी तरीके से हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपको ये मिलेंगे। तो देखो, सोलो इवेंट सबसे बेस्ट तरीका है, बहुत इजी होता है इसको करना, मेन चीज यही बात है। देखो, इजीली हो जाएगा, छत्तीस हजार पॉइंट कोई बड़ी बात नहीं, और इसमें तीन बॉक्सेस मिलते हैं। तो मान के चलो दिन भर में जितने भी सोलो इवेंट आते हैं सबको, और ये दो घंटे में एक बार आता है, तो बहुत ईजी है, लॉग इन करा हल्का सा और कर दिया इवेंट को कंप्लीट। और देखो, दूसरी चीज जो आपका सबसे बढ़िया तरीका रहेगा वो है हेल इवेंट। हेल इवेंट में भी देखो ये नहीं करना, आपको पूरा फेज थ्री तक नहीं ले जाना। फेज थ्री में क्योंकि देख सकते हो बत्तीस सौ पॉइंट के बाद सत्रह हजार आठ सौ पॉइंट मांगता है, तो आपको याद रखना होगा सिर्फ आपको फर्स्ट और सेकंड फेज करना होगा। चार बॉक्सेस यहां से इजिली मिलेंगे हर पैंतालीस मिनट में, क्योंकि जो हेल इवेंट होता है वो हर पैंतालीस मिनट बाद स्टार्ट हो जाता है, दोबारा नया आ जाता है। तो ये चीज आपको सबसे बेस्ट तरीका है। अब बात करता हूं तीसरा तरीका। देखो, तीसरा तरीका लोग क्या करते हैं ना, बॉक्सेस के लिए हंटिंग करते हैं, बट हंटिंग का एक तरीका होता है भाई। देखो, हंटिंग अगर आप सही तरीके से करोगे तो बहुत इजीली हो जाएगा, बट अदरवाइज आपको बहुत कॉम्प्लिकेटेड पड़ेगा। देखो, सबसे बेस्ट तरीका जो मेरे को लगता है, अगर छोटे प्लेयर हो आप, तो आपको क्या करना होगा, आपको सिर्फ लेवल वन हंट करना है। उसका रीजन देखो, जैसा मान लो ये लेवल वन का एक हमारा मॉन्स्टर हो गया, लेवल वन का आप गर्गेंचुआ ले लो, ये मैंने हंट किया। आप देखना मेरे को इसमें मोस्टली मैं बता रहा हूं आपको, अगर आपने दो एक मॉन्स्टर को दो तीन बार भी हिट कर दिया, और लेवल वन को हिट करने में एनर्जी भी कम लगती है, इजीली हिट हो जाता है, और बॉक्सेस आपको यहां से ड्रॉप आउट मिलेगा ही मिलेगा। मान के चलो दिन भर में कुछ नहीं तो अगर आप छोटे से छोटे प्लेयर भी हो, दस पंद्रह बॉक्स आपके कहीं नहीं गए। तो देख सकते हो मैंने हंट किया, अभी इसमें कोई ड्रॉप आउट नहीं हुआ, बट मोस्टली देखो रेयर केसेस होते हैं, चांसेस मतलब ज्यादा है लेवल वन आप अगर हंट करेंगे तो आपको इजीली ड्रॉप आउट मिलेगा। लेवल थ्री में क्या है, देखो एनर्जी भी ज्यादा लगेगी, बॉक्सेस का कुछ पक्का नहीं है कि मिलेंगे नहीं मिलेंगे, तो मैं इसीलिए कह रहा हूं भाई। देखो, सबसे बढ़िया तरीका आपका रहता है लेवल वन को हंट करो। लेवल वन हंटिंग का आपको रीजन मैंने बता ही दिया है, उसमें बॉक्स के ड्रॉप आउट्स बहुत प्यारे होते हैं। अगर आप बड़े प्लेयर हैं तो लेवल टू की तरफ मूव कर सकते हैं, बट लेवल वन बेस्ट तरीका रहेगा।
अब बात करता हूँ और कैसे आप इस बॉक्सेस को पा सकते हैं, क्योंकि देखो ये बॉक्सेस पाना बहुत आसान है, बट तरीका होता है और हंटिंग से लिमिटेड बॉक्सेस हैं जो आपको मिल सकते हैं। देखो लॉर्ड्स कप, मॉन्स्टर किलिंग, इन सबसे मिलते हैं आपको। किंगडम क्लैश, किंगडम क्लैश तो देखो भाई हो लिया, और डेली लॉगिन इवेंट तो आपको पता ही है कि किस तरीके से रहता है। अब बात करता हूं कि भाई बॉक्सेस जो मिल गए उसको कैसे ओपन करिए। ये बॉक्सेस मुझे 60 बॉक्स जब मिले हैं 5 दिन के अंदर, जबकि मैं कुछ ध्यान नहीं दे रहा, ना हेल इवेंट ना सोलो इवेंट, मतलब अगर ये मान के चलो आप बिल्कुल 0% ध्यान दे रहा हूं मैं गेम के ऊपर इस वक्त। तो देखो बॉक्स ओपन करने का सबसे बेस्ट तरीका है दो, दो बॉक्स एक बार में और 3 बॉक्स। ड्रॉप आउट आपको मैं कैलकुलेट करके दिखा देता हूं, देख सकते हो हर बार 3 8, मतलब अप्रोक्सीमेटली 5 बॉक्स के अंदर मेरा ड्रॉप आउट आप देख ही सकते हो। दो ओपन करने पर मतलब 2 और 3 के मैक्सिमम चांसेस रहते हैं कि आपको ज्यादा से ज्यादा चीज एड मिलेंगे। देख सकते हो हर बार 8 तो मान के चलो 8 मतलब मिलते ही मिलते हैं। वहीं अगर आप 5 बॉक्सेस ओपन करते हो तो मैं दिखा देता हूं क्या ड्रॉप रेट रहता है। ये देखो ड्रॉप रेट 14 है, बट अगर मैं 2 और 3 के मतलब पोर्शंस में और इसको ओपन करता हूं तो अप्रोक्सीमेटली आपने देखा 7 से 8 हर बार मिलते हैं, तो मतलब 15 से 16 मेरे को जेड प्रॉफिटेबल होता है, जो कि 4-5 जेड हर बार एक्स्ट्रा मिलता है। ये देखो 6, ये मिनिमम ड्रॉप रेट्स है भाई। तो 2 और 3 का कॉम्बिनेशन याद रखना, 2 और 3 का कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट वर्क करता है चीज एड के अंदर। बाकी अगर आप चाहे तो सिंगल सिंगल टैप करके ओपन करें तो भी बहुत अच्छा ड्रॉप रेट है, कोई बुरा ड्रॉप रेट नहीं है। तो यही तरीका रहने वाला है। तो होप सो आपको पसंद आया होगा भाई। अगर पसंद आया तो भाई शेयर एंड लाइक जरूर करिएगा। Thank you so much, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।